चीन से आज की सबसे बड़ी ब्रेकिंग न्यूज, जिनपिंग लगातार तीसरी बार बनेंगे सीपीसी के अध्यक्ष, यह बिल्कुल तय है। बीजिंग के the great hall में चीनी कम्युनिस्ट पार्टी का अधिवेशन होना है। बत्तीस साल बाद सीपीसी के चेयरमैन भी बन सकते हैं Xi Jinping, यानी सारी ताकत, सारा रुतबा एक बार फिर Xi Jinping के ही पास होगा। जिनपिंग लगातार तीसरी बार बनेंगे सीपीसी के अध्यक्ष। The great hall में चीनी कम्युनिस्ट पार्टी का अधिवेशन और उसकी अहम तस्वीरें इस वक्त आपके सामने। बत्तीस साल बाद एक बार फिर सीपीसी के चेयरमैन बन सकते हैं Xi Jinping. इसके लिए पूरी तैयारियां कर ली गई हैं और Xi Jinping के सामने कोई नजर नहीं आ रहा है। तो देखिए चीन में आज क्या होगा, यह है वो सबसे बड़ा सवाल, लेकिन इसका जवाब मौजूदा सूरत हाल को देखते हुए बहुत मुश्किल नजर नहीं आ रहा है। चीन में आज क्या होगा? चीन में कम्युनिस्ट पार्टी की बीसवीं नेशनल कांग्रेस की बैठक होने जा रही है और इसमें होना क्या है, जिनपिंग खुद को लगातार तीसरी बार महासचिव बनाएंगे, सीसीपी का महासचिव, यानी सबसे पावरफुल पोस्ट। बीसवीं नेशनल कांग्रेस की यह बैठक है। चीन के नौ करोड़ वामपंथियों के निर्विरोध सर्वोच्च नेता बनने जा रहे हैं एक बार फिर Xi Jinping. बीजिंग के ग्रेट हॉल में कम्युनिस्ट पार्टी का राष्ट्रीय अधिवेशन शुरू हो चुका है और एक बार फिर चीन का जो डिक्टेटर है Xi Jinping, उसका रुतबा कैसे बरकरार रहे, इस पर मोहर लगाने की पूरी तैयारी है। बीजिंग में बाईस अक्टूबर तक चलेगी सीसीपी की यह बैठक और इसी बैठक में सब कुछ क्लियर हो जाएगा कि आने वाले वक्त में चीन का मुस्तकबिल किसके हाथों में होगा। कम्युनिस्ट पार्टी की हर पांच साल में एक बार बैठक होती है और वो बैठक होने जा रही है। नेशनल कांग्रेस में सीसीपी के दो हज़ार दो सौ छियानवे रिप्रेजेंटेटिव्स शामिल हैं। तो आप अंदाजा लगा सकते हैं ये चीन के लिए कितना बड़ा आयोजन है। खुद को सर्वोच्च बनाए रखने के लिए जिनपिंग ने सारे नियम कायदे बदल डाले, सारे नियम कानून जिनपिंग ने अपने हिसाब से तोड़ लिए, मरोड़ लिए, ताकि उनकी कुर्सी हर हाल में बरकरार रहे। और देखिए हमारे साथ तमाम खास मेहमानों का एक बड़ा पैनल भी जुड़ चुका है, उनसे आपका तारुफ करा दें। अखिल पराशर हमारे साथ बीजिंग से इस वक्त लाइव मौजूद हैं। मनीष झा हमारे सहयोगी मॉस्को से इस वक्त हमारे साथ मौजूद हैं। सबसे पहले मैं अखिल पराशर का रुख करूंगा, बीजिंग से वो हमारे साथ मौजूद हैं। अखिल, सबसे पहले तो हमारे दर्शकों को अपडेट दे दें, क्योंकि हिंदुस्तान के लोगों की भी इस वक्त बहुत दिलचस्पी है कि चीन में हो क्या रहा है। और पहला बड़ा सवाल जो हर किसी के जहन में है, क्या इस बात के पूरे आसार अब सौ फीसदी तौर पर कहे जा सकते हैं कि Xi Jinping के हाथ में ही चीन की कमान होगी, कहीं कोई उनको दूसरा प्रतियोगी नहीं मिलेगा?
जी अ, नमस्कार समीर जी, गुड मॉर्निंग। और आज आप देख सकते हैं कि धूप खिली हुई है बीजिंग में। और जैसे कि आपने अभी बताया कि जो ट्वेंटीथ नेशनल कांग्रेस है सीपीसी की, वो आज उसका उद्घाटन होने जा रहा है और ये करीब दस बजे इसका इनॉग्रेशन होगा, यानी कि यहाँ से आधे घंटे बाद।
जी।
और दूसरी बात कि ये बाईस तारीख तक चलेगा। जैसे कि आपने बताया कि इसमें चीनी राष्ट्रपति Xi Jinping को तीसरा कार्यकाल मिलने की संभावना है। देखो, काफी एक्सपर्ट्स का यही कहना है कि उनको तीसरा कार्यकाल मिल सकता है, लेकिन चीनी मीडिया का जो कहना है वो इस पर कोई बात नहीं कर रही है। चीनी मीडिया का इस पर कोई ज्यादा टेक नहीं है, इसके बारे में ज्यादा खबरें नहीं आ रही है, क्योंकि उनका ये भी कहना है कि इसमें जो एक प्रोसीजर होता है, जो नेशनल कांग्रेस है, जिसमें सबसे पहले central committee के मेंबर चुने जाएंगे।
हम्म जी।
जैसे कि अभी आपने बताया कि दो हज़ार दो सौ छियानवे रिप्रेजेंटेटिव आए हैं इस कांग्रेस में शामिल हो रहे हैं, उनमें से करीब दो सौ से अधिक जो लोग होंगे वो central committee के सदस्य चुने जाएंगे।
हम्म
उसके बाद पच्चीस, उनमें से पच्चीस जो है वो पॉलिट ब्यूरो के सदस्य चुने जाएंगे।
एग्जैक्टली। हम्म
तब आएगी बारी, करीब सात लोग सदस्य होंगे जो कि पॉलिट ब्यूरो के स्टैंडिंग committee होंगे।
हम्म
तो जो चीन का जो प्रेसिडेंट होता है या जो communist party का जो महासचिव होता है वो पॉलिट ब्यूरो के स्टैंडिंग committee के सदस्य जरूर होना चाहिए।
जी।
अगर आज हम बात करें तो आज ये कोई ऐलान नहीं होने वाला कि कौन राष्ट्रपति बनेगा, क्या लीडरशिप होगी, ये ये बाद में होगा।
हम्म
जब ये बाईस तारीख को जब खत्म होगा तो उसके बाद जो ये नई जो लीडरशिप है, जो पॉलिट ब्यूरो की स्टैंडिंग committee है, ये आ, मीडिया के सामने आएंगे, संवाददाताओं के सामने आएंगे और फिर उसके बाद आ, बताया जाएगा।
जी।
तो अपॉइंटमेंट भी होगी, उसके बाद होगा। अब बात आती है कि आज होगा क्या।
अखिल, thank you. आपने बिल्कुल सही तरीके से इसकी शुरुआत की है, जहां आपने बताया कि आखिर सीसीपी की ये बैठक होती क्या है, कितने प्रतिनिधि होते हैं और किस तरीके से पूरा चयन होता है।
देखिए अब
मेरा अखिल एक सवाल ये है, क्या अब हम ये मान लें कि इस सीसीपी की बैठक के बाद, यानी आज से लेकर बाईस तारीख तक, उसके बाद कई बड़ी ऐसी शक्तियां या पावर होंगी Xi Jinping के पास जिसके तहत हम ये कह रहे हैं कि अब हमेशा वो ही इस ओहदे पर, वो ही इस ताज पर कायम रहेंगे?
देखिए ये तो आ, आप बोल सकते हैं जो नींव है वो साल दो हज़ार सत्रह में ही रख दी गई थी कि आ, जो पहले ये हुआ करता था कि जो महासचिव होते थे सीपीसी के या प्रेसिडेंट जो होते थे वो दो टर्म से ज्यादा कंटिन्यू नहीं कर सकते थे।
हम्म हम्म एग्जैक्टली।
ठीक है, दो हज़ार सत्रह में जब ये उन्नीसवीं राष्ट्रीय कांग्रेस की जो बैठक हुई थी तब इसमें संशोधन कर दिया गया था सीपीसी के कॉन्स्टिट्यूशन में कि अब कोई रोक नहीं है, अवधि जो है वो कार्यकाल दो से अधिक हो सकती है। कितनी हो सकती है ये चीज का उसमें मेंशन नहीं किया था, उसमें अनलिमिटेड था, यानी कि मर्जी है कब तक होगा, कोई लिमिटेशन नहीं है।
हम्म
तो वो जो लिमिटेशन थी दो की वो हटा दी गई।
जी। और यही सबसे बड़ी बात थी कि जिसके बिना पर हम ये कह रहे हैं कि अब चीन में नहीं हो सकता, ऐसी शक्तियां, ऐसी पावर Xi Jinping के पास है कि तख्ता पलट नहीं हो सकता।
अब बात आती है कि